प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. बाइबल में प्रेरितों के काम 27 अध्याय 15 आयत में यूँ लिखा है, जब आंधी जहाज पर लगी तो वह ठहर न सका, अतः हमने उसे बहने दिया और इस तरह बहते हुए चले गए। कई बार साहित्य में, गीतों में इस दुनिया को समुद्र और मनुष्य जीवन को नैया या नाव कहा गया है। हम सबने सुन रखा है, जीवन रूपी जहाज को भवसागर के पार लगाना है। समुद्र में कई जहाज ऐसे होते हैं जो अपने आप बहते रहते हैं। ये जहाज खतरनाक होते हैं, इसलिए नहीं कि उनमें बैठकर कोई बमबारी करता है, इसलिए नहीं कि वो जहाज कुछ बुरा करने जा रहा है, बल्कि इसलिए कि उस जहाज का दूसरे जहाजों से टकराने की संभावना ज़्यादा है। दूसरे जहाज़ों के कप्तान जानते हैं कि समुद्र में कहाँ खतरा छुपा है, कहाँ पर मौसम खराब हो सकता है, कहाँ चट्टान छुपा है, कहाँ टापू है, कहाँ दलदल है, और इन सब बातों के लिए वो तैयार हो सकते हैं। लेकिन अपने आप बहते जहाज का कोई लेखा जोखा नहीं होता। कभी भी कहीं से भी वो खतरा बनकर सामने आ सकता है। अपने आप बहने के लिए किसी जहाज को क्यों छोड़ दिया जाता है? बाहरी कारण हो सकते हैं, जैसा कि हमने अभी पढ़ा। आंधी तूफान के कारण, समुद्र में उठी लहरों के कारण, खराब मौसम के कारण, बिना किसी नियंत्रण के, बिना किसी दिशा के वह अपने आप चलने लगता है। मनुष्य जीवन भी कई बार अनियंत्रित और अनुशासनहीन हो जाता है। जीवन की परेशानियों को, विषम परिस्थितियों को झेलना जब मुश्किल हो जाता है, कई लोग अपने आप को नियति पर छोड़ देते हैं, बहने देते हैं अपने आप को इस संसार में। अपने आप बहने के लिए छोड़ दिए जाने का कारण भीतरी भी हो सकता है। हो सकता है जहाज का इंजन खराब हो, कहीं कोई तकनीकी खराबी हो, कहीं कुछ टूट गया हो। बहुत कोशिश करने पर भी जब अंदरूनी खराबी को ठीक नहीं किया जा सकता हो, तब भी जहाज को छोड़ दिया जाता है अपने आप बहने के लिए।
मनुष्य भी कभी-कभी अपनी खुद की बनाई उलझनों में ऐसा फंसता है कि जीवन उसके नियंत्रण से छूट जाता है। चाहकर भी वो अपने रास्तों को ठीक नहीं कर पाता। कहानी सुनी है एक अपराधी की जो अपनी लंबी सजा काट कर वापस घर आता है और उसकी माँ पूछती है, बेटा ऐसा कैसे हो गया? थोड़ी देर सोचने के बाद वो बोलता है, माँ शुरू तब हुआ जब मैंने बिस्तर से उठकर प्रार्थना करना छोड़ दिया। अपने अंदर की अच्छाई को जब हम मार देते हैं, परमेश्वर पर विश्वास छोड़ देते हैं, पाप को अपने अंदर जगह देते हैं, अंदरूनी खराबी शुरू हो जाती है। लक्ष्य का बोध न होना भी अंदरूनी खराबी का लक्षण है। मनमर्जी जीवन बिताना और परमेश्वर की आवाज को अनसुना करना भी अंदरूनी खराबी का लक्षण है। जैसे यीशु मसीह समझाते हैं नूह के जमाने के बारे में, जिस दिन तक नूह जहाज पर नहीं चढ़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें विवाह होते थे। तब जल प्रलय ने आकर उनको नष्ट कर दिया। लूका की इंजील सत्रह का सत्ताईस। प्रियो, ये वक्त है सोचने का, क्या हमारा जीवन एक ऐसा जहाज है जिसे बहने दिया गया है, या फिर हमारे जीवन को नियंत्रित करने वाला हमारे हृदय में विराजमान है? हमारे जीवन का कोई लक्ष्य है या हमें पता ही नहीं कि ये यात्रा किस ओर है? क्या हम प्रार्थना में कम समय बिता रहे हैं? क्या हमारा वचन मनन कम हो चला है? क्या हमारा जीवन भटकने लगा है? ये भटकाव सिर्फ आपके लिए खतरनाक नहीं है, आपसे जुड़े हर एक व्यक्ति के लिए खतरनाक है। आपकी बीवी बच्चों के लिए, आपके समाज के लिए, आपके देश के लिए। प्यारों, मन फिराने का, जीवन को लक्ष्य देने का वक्त यही है। आमीन।